नमस्ते दोस्तों, मैं Raj arya स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Apprentice Guruji के एक और नए एपिसोड में। दोस्तों, आज की हमारी अपडेट आईटीआई के ट्रेनीज के लिए ही है और दोस्तों यह अपडेट है ग्रीवेंस पोर्टल के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अभी डीजीटी ने कुछ सेशंस का रिज़ल्ट जारी किया है और जिसमें जो रिज़ल्ट जारी किया है वो है 2017 या उससे पहले का बैच का, या फिर सेशन 2018 से 20 या फिर 2019 से 21 का। तो दोस्तों डीजीटी के द्वारा प्राय यह देखने में आया कि बहुत से कैंडिडेट की प्रोफाइल में अलग अलग तरह की दिखते हैं, यानी किसी कैंडिडेट के फादर नेम में करेक्शन है या फिर किसी के खुद के नाम में करेक्शन है या फिर उनको कुछ अलग तरह की समस्याएं उसमें नज़र आती हैं। तो दोस्तों यदि आप भी ऐसे कैंडिडेट हैं जिसमें की प्रोफाइल में कुछ करेक्शन आपको करवानी है और आप उस रिज़ल्ट से सेटिस्फाई नहीं हैं तो इस बारे आप ग्रीवेंस डाल सकते हैं। डीजीटी ने जो ग्रीवेंस का लिंक है उसको चालू कर दिया है। तो यदि आप आपके जो रिज़ल्ट है उससे संतुष्ट नहीं हैं तो आप ग्रीवेंस के लिंक पर क्लिक करके आपकी जो भी समस्या है या फिर आपने जो भी करेक्शन करवानी है आप वहाँ पर रिमार्क्स में लिख सकते हैं और जो आपकी समस्या है उसका समाधान करवा सकते हैं। तो दोस्तों यह जो पोर्टल है ये 30 जनवरी 2022 को बंद हो जाएगा, यानी जो ग्रीवेंसेस का जो लिंक है वो 30 जनवरी 2022 को बंद हो जाएगा। तो 30 जनवरी से पहले पहले आपकी यदि कोई करेक्शन है तो आप उसे जल्दी ही करके ठीक करवा लें। और दोस्तों यह अपडेट इकतीस बारह यानी आज की तारीख में ही जारी की गई है। तो दोस्तों यदि आप भी इसी तरह के कैंडिडेट हैं तो आप जो आपकी करेक्शन है वो जल्द से जल्द पोर्टल पर करवाने का कष्ट करें। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो में ये एक छोटी सी अपडेट आपके लिए थी। अप्रेंटिस और आईटीआई से जुड़ी दूसरी अपडेट आपको इस चैनल पर ऐसे ही मिलती रहेंगी। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय भारत, जय आर्यवर्त।